नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का Crypto करेंसी की दुनिया में स्वागत है। और आज का वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर जो लोग Crypto करेंसी या बिटकॉइन में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों ने आज तक नोटिस किया होगा, मैंने बहुत सारे ऐसे न्यूज़ पर वीडियोस बनाए हैं। मैंने बिटकॉइन पर वीडियो बनाया, Ethereum Coin पर वीडियो बनाया, रिप्पल पे वीडियो बनाया, बहुत सारे Crypto करेंसीज के ऊपर मैंने वीडियो आज तक बनाए हैं। लेकिन क्या आप लोगों ने नोटिस किया है कि आज का जो मैं वीडियो बनाने वाला हूं, टाइटल और थंबनेल देख करके समझ गए होंगे आप लोग। जी हाँ, क्योंकि आज मैं आखिर Ethereum क्या है, बिटकॉइन क्या है और इन दोनों प्रोजेक्ट्स में क्या-क्या मेन डिफरेंसेस हैं, क्योंकि ये चीज़ सभी Crypto करेंसी इन्वेस्टर्स को जानने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आखिर क्या डिफरेंस है, क्या नहीं है, क्या खासियत है, क्या बुराई है, क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं Ethereum और बिटकॉइन में। तो आज हम जानेंगे Ethereum और बिटकॉइन के मेन डिफरेंसेस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहां पर बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे। आखिर बिटकॉइन जो है वो कब आया, बिटकॉइन कब स्टार्ट हुआ। तो यहां पर जो बिटकॉइन स्टार्ट हुआ था वो जनवरी 2009 में, मतलब लगभग 11 से 12 साल होने वाले हैं। और अगर हम Ethereum की बात करें तो यहां पर जुलाई 2015 में आया है। लेकिन यहां पर एक नोटिस करने वाली बात यह है कि आप लोग खुद सोचिए कि बिटकॉइन 2009 में आया और अभी 10 से 11 साल लग गए हैं, लेकिन Ethereum को अभी 5 साल हुए हैं। लेकिन क्या अगर हम फेमस की बात करें दोनों Crypto करेंसी की, तो क्या किसी से कोई कम है? बिटकॉइन भी पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस है और Ethereum भी पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस है। लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप लोगों ने अभी तक देखा होगा, चाहे वो टाटा हो, बिरला हो, अंबानी हो, चाहे वो अमेजॉन के फाउंडर हो, चाहे फिर टेस्ला के जो फाउंडर हैं एलन मस्क, ये सभी लोग जितनी भी पूरी वर्ल्ड वाइड बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं उनके जो फाउंडर हैं या फिर मालिक, आप लोग खुद सोचिए कि कोई कंपनी 50 साल से चल रही है, कोई कंपनी 100 साल से चल रही है, कोई कंपनी 25 साल से चल रही है, तब जा करके वो लोग इतना बड़ा फेम कमाते हैं। लेकिन क्या आप लोग जानते हैं यहां पर सिर्फ बिटकॉइन अभी 2009 में आया, अभी 10-11 साल का छोटा सा बच्चा है अभी, और आज की डेट में धमाका कर चुका है। बहुत ही ताजुब की बात है कि यहां पर आप सभी लोगों को बहुत ही प्राउड फील होना चाहिए। इवन मुझे बहुत ज़्यादा प्राउड फील होता है कि अभी 10 से 11 साल सिर्फ बिटकॉइन को हुए हैं और मार्केट पूरी जो है Crypto करेंसी की वो ट्रिलियन की तरफ जा रही है। बहुत ही आप, आप समझ रहे होंगे जो मैं कहना चाह रहा हूं कि आप खुद सोचिए, जो 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल कंपनियों को लगता है बनाने में, वो अभी जो बिटकॉइन है वो सिर्फ और सिर्फ 10 साल, 11 साल की एज में ये चीज़ कर चुका है। तो आने वाले टाइम में आप सोचिए अगर 50 साल हो जाएंगे इसको, 100 साल हो जाएंगे, तो बिटकॉइन का प्राइस कहाँ चला जाएगा, Ethereum का प्राइस कहाँ चला जाएगा।
सोच नहीं सकते हैं। आप लोग एक इमेजिनेशन कीजिए, जस्ट इमेजिन, आपने इन्वेस्टमेंट किया है कि नहीं किया डजेंट मैटर, होल्ड करेंगे नहीं करेंगे डजेंट मैटर, आप सिर्फ एक उम्मीद कीजिए कि 50 साल के बाद में बिटकॉइन का प्राइस क्या होगा, Ethereum का प्राइस क्या होगा। आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर बिटकॉइन की जो सप्लाई है, सप्लाई मीन्स कि कितने सारे बिटकॉइन यहाँ पर मार्केट में होने चाहिए या फिर इन फ्यूचर हो जाएंगे माइनिंग के बाद में। तो 21 मिलियन, जी हाँ, 21 मिलियन यहाँ पर बिटकॉइन की सप्लाई होने वाली है 2100 सन में, अगली शताब्दी में होगी, जो कि बिटकॉइन माइनिंग हो जाने के बाद में हो जाएगी। आप सब लोगों को पता है कि बिटकॉइन धीरे धीरे करके माइन हो रहा है और मार्केट में सर्कुलेट हो रहा है। इसी तरीके से जो Ethereum है, Ethereum का कोई बहुत ज़्यादा अर्थ पता नहीं, आप लोग देखेंगे इसमें बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है। 18 मिलियन एवरी ईयर, हर साल 18 मिलियन Ethereum Coin बनते हैं माइनिंग के थ्रू। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर बिटकॉइन और Ethereum के सिंबल्स क्या हैं। तो आप लोग बहुत ही प्यार से नाम जानते हैं, बिटकॉइन को बीटीसी कहते हैं और Ethereum को ETH कहते हैं। इनके सिंबल्स होते हैं, इनके शॉर्ट नेम हैं। और अगर हम बात करें कि आखिर बिटकॉइन के फाउंडर कौन है, तो बिटकॉइन के फाउंडर सतोशी नाकामोतो जो हैं उनको लोग बताते हैं। हम लोगों ने Study किया, Research किया, सतोशी नाकामोतो, आप, आपको इंटरनेट पे यही नाम सिर्फ मिलेगा कि इन्वेंटर जो है बिटकॉइन का वो सतोशी नाकामोतो है। लेकिन डाउट है यहाँ पर, डाउट ये है कि जब मैं 2015 में आया था अक्टूबर नवंबर में बिटकॉइन फील्ड में, क्रिप्टो करेंसी के फील्ड में, तब से लेकर के आज तक 100% कहीं प्रूफ नहीं मिला है, कहीं श्योरिटी नहीं मिली है कि इनके जो इन्वेंटर सतोशी नाकामोतो जी है वो रियल में है। ये कहीं आपको लिखी पड़ी बात नहीं मिलेगी। जैसा आप सब जानते हैं कि जैसे हर एक कोई प्रोडक्ट है, अगर वन प्लस फोन है तो इनके फाउंडर कोई हैं, डेल का लैपटॉप है तो इनके फाउंडर कोई हैं, मैं धरती पर आया तो मेरे मम्मी पापा जी के थ्रू आया। तो ऐसे करके कोई भी चीज़ आप, आप आसपास अपने सारी चीज़ों को देखिए तो कोई ना कोई फाउंडर ज़रूर है, लेकिन बिटकॉइन का फाउंडर का अता पता ही नहीं है। आ, लोग ताजुब मानेंगे अगर आप बताएंगे बिटकॉइन इतने में आया और आज की डेट में इतना प्राइस हो चुका, लेकिन इसको किसने जनरेट किया, किसने इसको बनाया, ये आज तक अता पता है ही नहीं है। बहुत ही ताजुब की बात होने वाली है। और जो Ethereum Coin है इनको किसने बनाया? विटालिक जी ने। जी हाँ, आप लोग जानते होंगे विटालिक जी के बारे में, बहुत ही अच्छे इंसान है, ट्विटर पर ट्वीट आते रहते हैं रेगुलर। अगर आप लोगों ने फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए।
और अगर हम बिटकॉइन के एल्गोरिथम की बात करें तो यहाँ पर प्रूफ ऑफ वर्क POW बहुत अच्छा नाम है, आप लोग जानते होंगे प्रूफ ऑफ वर्क कैसे काम करता है। अगर इसके ऊपर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आने वाले टाइम में हम इसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो बनाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। अब हम यहाँ पर बात करेंगे जो Ethereum है उसकी एल्गोरिथम क्या है। तो प्रूफ ऑफ वर्क Ethereum का भी था एज स्टार्टिंग में, लेकिन अब वो क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे करके वो प्लानिंग कर रहे हैं प्रूफ ऑफ स्टेक की तरफ, मतलब POS की तरफ। जी हाँ, तो हो सकता है इन फ्यूचर बहुत जल्द हमें देखने को मिले कि प्रूफ ऑफ स्टेक पर ये एल्गोरिथम काम करती है Ethereum Coin के बारे में। जी हाँ, अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर बिटकॉइन जो बनते हैं माइनर फीस कितनी होती है, Ethereum की फीस कितनी होती है और मतलब किस तरीके से ये काम करता है। तो अगर हम माइनर फीस की बात करें तो जो बिटकॉइन के लेन देन होते हैं, ट्रांजैक्शंस होते हैं, उनको कंप्यूटर माइन करते हैं और इन तरीके से काम किया जाता है। जो यूजर्स के बीच में ट्रांजैक्शंस होते हैं उनको एक कैलकुलेशन करनी पड़ती है और ये कैलकुलेशन कोई हमारे और आपके बीच में नहीं हो सकता है। रीजन बीइंग कि बहुत बड़े अमाउंट में ट्रांजैक्शंस होते हैं, इसलिए बहुत बड़े बड़े फर्म लगाए जाते हैं, बहुत सारे कंप्यूटर्स लगाए जाते हैं, बहुत सारे सीपीयूज लगाए जाते हैं। इस तरीके से क्या होता है कि जो ट्रांजैक्शन होती है उनकी एक्यूरेट कैलकुलेशन करना पड़ता है और जब कैलकुलेट यहाँ पर एक्यूरेट कैलकुलेशन करने के बाद में एक ट्रांजैक्शन फीस होती है, तो उन माइनर्स को उस फीस के रूप में बिटकॉइन एज ए रिवॉर्ड में दिए जाते हैं। I hope कि आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आया होगा। और अगर हम Ethereum की बात करें, Ethereum की भी माइनिंग होती है, Ethereum में भी रिवार्ड मिलता है, लेकिन वो लोग क्या करते हैं, गैस को कलेक्ट करते हैं, इसमें गैस चलता है। जी हाँ, और अगर हम अगले पॉइंट की बात करें, यहाँ पर आप लोगों को बहुत अच्छे से याद होगा, according to coin market cap website, यह कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं आपको एक रियल इंफॉर्मेशन देने की कोशिश कर रहा हूं। Coin market cap dot com एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर आपको पूरी क्रिप्टो करेंसी की मार्केट मिलने वाली है। तो उसके अकॉर्डिंग बिटकॉइन टॉप पर ही बिलोंग करता है। और अगर हम Ethereum की बात करें तो दूसरे नंबर पर अभी आपको मिलेगा, लेकिन अगर आप एक दो साल पहले की बात करें तो रिप्पल भी होता था। रिप्पल और Ethereum दोनों में बहुत ज़बरदस्त लड़ाई होती थी रैंक के लिए, कभी दूसरे नंबर पर रिप्पल होता था, कभी तीसरे नंबर पर Ethereum होता था। तो इस तरीके से ये काम करता है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे, अभी अभी आप लोगों ने लेटेस्ट देखा होगा रिप्पल कॉइन जो है वो तीसरे चौथे नंबर पर चला गया है। रीजन बीइंग कि Ethereum रिप्पल की बहुत सारी गलत न्यूज़ आ चुकी है अमेरिका कंट्री से लीगलाइज और इस तरीके से सिक्योरिटी टोकन के बारे में। इसके ऊपर मैं वेल Research कर रहा हूँ, बहुत अच्छी एनालिसिस कर रहा हूँ, उसके ऊपर मैं वीडियो बहुत जल्द लाने वाला हूँ, क्योंकि रिप्पल के ऊपर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कमेंट किया है वीडियो में और हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी। तो बहुत जल्द Ethereum और रिप्पल का प्राइस प्रिडिक्शन और आपको होल्ड करना चाहिए नहीं करना चाहिए, सारी चीज़ें हम बहुत जल्द वीडियो में लाने वाले हैं। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, अब हम यहाँ पर बात करेंगे, अगर हम इसके यूसेज की बात करें बिटकॉइन के, तो bitcoin as a digital currency format में ये स्टार्टिंग से आया और इसका यूज केस यही था, मेन जो यूजेस था वो डिजिटल करेंसी के ऊपर था। और अगर हम इसकी बात करें Ethereum की, तो Ethereum डिजिटल करेंसी तो है ही है, उसके साथ में स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स पे ये काम करता है। तो यूसेज इसका बहुत ही ज़बरदस्त है दोनों, चाहे वो बिटकॉइन हो चाहे वो Ethereum हो। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर जो बिटकॉइन है उसका ब्लॉक टाइम क्या है, कितने टाइम में, कितने ब्लॉक्स में, कितने टाइम में ये चीज़ें जनरेट होती हैं, कितने ब्लॉक टाइम में, और इसके लिए कितना टाइम लगता है। तो अगर हम बिटकॉइन की बात करें तो 10 मिनट लगता है एक ब्लॉक को जनरेट करने में, एक ब्लॉक बनने में 10 मिनट का टाइम लगता है। और अगर हम Ethereum की बात करें तो बहुत ही सुपर फास्ट काम होता है, क्योंकि सिर्फ 12 और 14 सेकंड के बीच में ये ब्लॉक जो है वो तैयार हो जाता है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि माइनर्स को ये बेनिफिट बहुत ही ज़बरदस्त मिलता है ब्लॉक के थ्रू। और अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि आखिर जो बिटकॉइन है उसकी माइनिंग किस तरीके से होती है। तो बिटकॉइन की जो माइनिंग होती है वो एसिक माइनर्स के थ्रू होते हैं। माइनर्स दो प्रकार के होते हैं बेसिकली, जो मेन होते हैं वो एसिक माइनर होते हैं और जीपीयू माइनर्स होते हैं। जो लोग कंप्यूटर साइंस से होंगे, जो लोग कंप्यूटर डिपार्टमेंट से होंगे, उन लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा कि एसिक क्या होता है और जीपीयूज क्या होता है। हालांकि मैं फिर भी बता देता हूं आप लोगों को कि एसिक का जो फुल फॉर्म है वो एप्लीकेशन स्पेसिफिक इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, और अगर हम जीपीयू की बात करें तो ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट होता है। इन दोनों फुल फॉर्म मैंने इसलिए बताया क्योंकि आपको थोड़ा सा बेसिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। अब हम यहाँ पर बात करेंगे बिटकॉइन जो है वो पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस है, टॉप सर्च में भी आता है। बहुत सारे आप गूगल पे अगर सर्च करते हैं तो बिटकॉइन बहुत ही कीवर्ड फेमस हो चुका है आज की डेट में। और अगर हम Ethereum की बात करें तो कहीं ना कहीं बिटकॉइन से कम नहीं है Ethereum आज की डेट में। तो कहने का मतलब गूगल पर आप जाएंगे, बिटकॉइन को सर्च करेंगे, कीवर्ड्स जैसे ही बिटकॉइन लिखेंगे तुरंत आ जाएगा बिटकॉइन के ऊपर आपको हज़ारों वीडियो मिल जाएंगे, हज़ारों क्या लाखों वीडियो मिल जाएंगे, ब्लॉग्स मिल जाएंगे, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। और इसी तरीके से Ethereum के ऊपर भी आपको गूगल पर मिल जाएंगे। तो I hope कि मैंने एक छोटा सा कोशिश किया कि आप सब लोगों को 8-10 इंपॉर्टेंट जो है डिफरेंस बताए जाएं, क्योंकि सब लोगों को ये चीज़ें नहीं पता थी। अगर 1% भी आपको वीडियो में इंफॉर्मेशन लगी है कि हाँ ये आपके लिए यूजफुल थी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। और हाँ, अगर आप क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग करते हैं या फिर सिग्नल चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर हम एक सिग्नल भी शेयर करते रहते हैं। तो चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लीजिए, क्योंकि हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए take care, best of luck, have a nice day.